सो रिसेंटली जिस एप्लीकेशन के बारे में आपको मैं डिटेल देने वाला हूँ, इस एप्लीकेशन में आपको आधार कार्ड, पैन कार्ड के थ्रू यहाँ पर पचास हज़ार रुपये तक का लोन मिल सकता है। देखिए, दो लोन मिलते हैं, एक पॉपअप लोन मिलता है, एक लेवल अप लोन मिलता है। लेवल लेवल अप में आपको income proof अपलोड करना होता है, लेकिन पॉपअप लोन में आपको income proof अपलोड नहीं करना होता है। देखिए, यहाँ पर जो लोन अमाउंट है ये है भाई सत्रह हज़ार सत्रह हज़ार चार सौ सत्रह हज़ार चार सौ कुछ रुपये का लोन अमाउंट है। अगर मैं ई की अगर मैं बात करूँ तो दो हज़ार आठ सौ बानवे रुपये की ई एम आई है और जुलाई तीन से ये ई एम आई स्टार्ट है, मतलब ये अभी रिसेंटली मिला है, तीन दिसंबर को यहाँ पर जो है अप्लाई हुआ है। लेकिन अगर आप देखोगे तीस तीन दिसंबर यहाँ पे फाइनल डेट है, सॉरी तीस तीन दिसंबर यहाँ पर फाइनली डेट है रीपेमेंट की, ठीक है, ये फिक्स है। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हो भाई सत्रह हज़ार चार सौ रुपये का और मैक्सिमम जो लोन अमाउंट है यहाँ पर वो मिलता है पचास हज़ार रुपये तक का पॉपअप में। मतलब जो पॉपअप लोन होता है उसमें income proof आपको नहीं देनी होती और जो लेवल लेवल अप होता है उसमें आपको income proof देनी होती है, लेकिन उसके लिए आपको फिर दो तीन लाख रुपए का लोन मिलता है। देखिए, सबकी कंडीशन अलग अलग है। विदाउट income proof वाला लोन आपको अलग मिलता है और income proof वाला लोन अलग मिलता है, तो दोनों में ही अलग अलग है। कोई बात नहीं, सत्रह हज़ार रुपये भी कम नहीं होते हैं। इवन मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ टू बैलेंस के बारे में। यहाँ से आप लोन भी अप्लाई कर सकते हो, प्लस रिचार्ज भी कर सकते हो, प्लस वैलेट भी यूज़ कर सकते हो। बहुत सारी ऐसी फैसिलिटी है जो आप इसे यूज़ कर सकते हो। मैं आपको दिखा देता हूँ कौन सी एप्लीकेशन है भाई। एप्लीकेशन का नाम है ट्रू बैलेंस और काफ़ी पुरानी एप्लीकेशन है और काफ़ी ट्रस्टेड एप्लीकेशन है। एक लाख रुपए तक का आपको लोन मिलता है। जी हाँ, एक लाख रुपए तक का आपको लोन मिलेगा। अगर आप चाहो तो इसे वैलेट के थ्रू से भी यूज़ कर सकते हो या तो फिर आप इसे personal loan के लिए भी अप्लाई कर सकते हो। देखिए, लेवल अप लोन हो गया, कैश लोन हो गया। पहले ये पॉपअप के नाम से था, लेकिन अब ये कैश लोन हो गया है। अच्छी कंपनी है भाई, बहुत अच्छी कंपनी है। पाँच मिनट के अंदर अप्रूव करती है और पाँच मिनट के अंदर रिजेक्ट करती है। देखिए, मेरा एक रिजेक्ट है, लेवल अप लेवल अप का ऑप्शन आ रहा है। अगर मैं चाहूँ तो लेवल अप के लिए अप्लाई कर सकता हूँ। कैश लोन है, ओनली के वाई सी लोन है, बहुत सारे ऑप्शन है। देखिए, अगर अगर मैं चाहूँ तो कैश अप के लिए अप्लाई कर सकता हूँ या फिर एक हज़ार से लेकर पंद्रह हज़ार रुपये तक सिर्फ ओनली फॉर के वाई सी, साफ लिखा हुआ है ओनली के वाई सी पर एक हज़ार से लेकर पंद्रह हज़ार रुपये तक का लोन ले सकता हूँ। ठीक है, ये अच्छी फैसिलिटी है कि आप लोगों को भी मिल सकता है, लेकिन हाँ, आप लोगों को अप्लाई करना पड़ेगा। एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाइए और अप्लाई कर लीजिए।